हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे और एक नई वीडियो के अंदर, जहां आज हम आपके लिए लेके आए हैं bajaj की तरफ से आने वाली Bajaj Maxima XL cargo diesel variant के अंदर। क्योंकि सीएनजी का Review हमने ऑलरेडी चैनल पे किया हुआ है तो उसकी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। फिलहाल हम इस वीडियो के अंदर स्पेसिफिकली डीजल के बारे में बात करने वाले, इस डीजल मॉडल के बारे में बात करेंगे, जानेंगे इसके सारे डिटेल्स, Specifications, प्राइसिंग के बारे में। लेकिन उससे पहले दोस्तों बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। उसके साथ वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को भी लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए इस वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। इसका मॉडल है B S six O B D two का मॉडल है। आपको वैसे कलर्स की बात करें तो इसके अंदर आपको बेसिकली चार कलर देखने के लिए मिलने वाले। पहला तो हो गया आपका ग्रीन, उसके बाद जो आप ये कलर देख रहे हैं ये है रेड, उसके बाद येलो, ब्लू। इस तरह से आपको ये कलर सारे अवेलेबल हो होने वाले। सीएनजी के अंदर भी आपको यही कलर्स देखने के लिए मिलने वाले। अब जल्दी से Dimensions की बात कर लेते हैं दोस्तों। तो इसकी जो ओवरऑल आपको लेंथ मिलने वाली है वो थोड़ी सी बड़ी मिलेगी आपके पुराने वाले मैक्सिमा सी के मुकाबले। तीन हज़ार चार सौ बीस एम एम की आपको लेंथ मिलने वाली है। विड्थ मिलेगी एक हज़ार चार सौ तिरानवे एम एम की। हाइट मिलेगी दोस्तों आपको इसके अंदर अठारह सौ अठारह एम एम की। वहीं पे जो ग्राउंड क्लियरेंस है दोस्तों वो आपको एक सौ अस्सी से एक सौ पचासी एम एम तक का आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाएगा। उसके साथ दोस्तों जो आपको एक्सेल के अंदर चेंज मिलता है वो है आपके व्हील बेस के अंदर। दोस्तों इसके अंदर आपको दो हज़ार दो सौ चौहत्तर मिलीमीटर इतना आपको व्हील बेस मिलने वाला है, जिस वजह से आपका जो ट्रे वगैरह है वो आपको एक्सपेंड कर दिया गया है। वैसे ट्रे के अंदर भी आपको चेंजेस मिलने वाला है, सब कुछ वीडियो में आगे कवर करने वाले। तो यहाँ पे दोस्तों फ्रंट प्रोफाइल के बारे में बात कर लेते हैं। तो सामने आपको यहाँ पे सिंगल कर्व विंडशील्ड देखने के लिए मिलने वाली है, उसी के साथ सिंगल वाइपर देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे आपकी नंबर प्लेस प्लेस होगी सेंटर में, वही भी आपके जो मल्टीफंक्शनल टर्न इंडिकेटर वगैरह आपको इस डिज़ाइन के अंदर मिलने वाले। जो भी आपको लाइटिंग्स मिलेगी इस कार्गो के अंदर वो सभी आपकी हेलोजन बल्ब सेटअप के अंदर मिलने वाली है। सेंटर में आपको bajaj maxima का क्रोम फिनिशिंग के अंदर लोगो मिल जाएगा। वहीं पे आपको ये फाइबर वर्क भी थोड़ा सा देखने के लिए मिल जाता है सामने। वहीं पे अगर दोस्तों हेडलैम्प की बात करें इस कार्गो के तो यहाँ पे आपको dual projector halogen bulb setup के अंदर आपको डुअल हेडलैम्प देखने के लिए मिल जाएंगे। हाई बीम लो बीम के साथ ही आपको ये हेडलैम्प जो है देखने के लिए मिल जाते हैं। तो कुछ यही बेसिक फ्रंट प्रोफाइल आपको मिलने वाली है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो स्क्वायर डिज़ाइन डिज़ाइन के अंदर आपको साइड मिरर्स देखने के लिए मिल रहे मिल रहे हैं। तो दोस्तों आप नीचे देखते हैं तो यहाँ पे आपको जो मडगार्ड मिलने वाला है इस कार्गो का वो मेटेलिक मिलेगा सेम कलर के अंदर, जिसकी क्वालिटी काफ़ी आपको अच्छी देखने के लिए मिलने वाली है। वहीं पे दोस्तों इसके ऑटो के टायर्स की बात करें तो अब आपको इसके अंदर रेडियल टायर देखने के लिए मिलने वाले है, जिस वजह से आपकी जो टायर की लाइफ है वो थोड़ी इन्हेंस होने वाली है। वहीं पे टायर्स के Dimensions की बात करें तो एक सौ तीस बाय अस्सी के आपको ट्वेल्व इंच के टायर्स मिलेंगे। वहीं पे दोस्तों सामने वाले सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पे आपको मिलेगी twin shock absorber with spring, ऐसा सस्पेंशन मिलेगा आपको। एम आर एफ कंपनी के वैसे आपको दोस्तों टायर्स मिल जाते हैं इस कार्गो के साथ, तो आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस देंगे ये टायर भी।
तो अगर दोस्तों ब्रेक्स की बात करें तो यहाँ पे आपको जो ब्रेक्स मिलेंगे आगे पीछे दोनों तरफ को हाइड्रोलिक ड्रम ब्रेक्स मिलेंगे। वहीं पे ब्रेकिंग सिस्टम की बात करूँ तो कंबाइन ब्रेकिंग सिस्टम आपको मिलेगी। दोस्तों कुछ इस तरह से आपको फ्रंट प्रोफाइल देखने के लिए मिल जाएगी इस कार्गो की। तो आप फ्रंट प्रोफाइल देख लिए, अब आगे बढ़ते हैं और आपकी साइड प्रोफाइल और रेयर सब कुछ इस वीडियो में देख लेते हैं। वैसे विद डोर आपको ये कार्गो देखने के लिए मिल जाते हैं। दोनों तरफ आपको यहाँ पे मेटालिक डोर मिलेंगे जो भी आपको ब्लॉकिंग सिस्टम के साथ ही मिलते हैं। जैसे अगर डैशबोर्ड दिखा दो आपको बाहर बाहर से तो नया डैशबोर्ड मिल जाता है। आगे आप बने रहेंगे, कंप्लीट बताएंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये है इस कार्गो का एयर फिल्टर, जहाँ से आपकी एयर पास होती है आपके इंजन तक। ठीक है दोस्तों, आप आगे बढ़ते तो कुछ इस तरह से आपका जो है कार्गो ट्रे अब होने वाला है। थोड़ा सा बड़ा मिल रहा है, दिखने में आपको नहीं लगेगा कि बड़ा है, लेकिन आप डायमेंशंस बताऊंगा तब आपको पता चल जाएगा कितना आपको बड़ा देखने के लिए मिलने वाला है। जैसे आपको पीछे आपको जो है मडगार्ड और फाइबर प्लास्टिक का मिलेगा और पीछे भी आपको वही सेम टायर का सेटअप और ब्रेकिंग सिस्टम सब कुछ आपको सेम मिल जाएगा। एम आर एफ के टायर वगैरह देखने के लिए मिल रहे हैं। तो दोस्तों अब इस कार्गो के रेयर में चलते हैं और रेयर प्रोफाइल आपको कैसे मिलने वाली है देखने के लिए वो आपको दिखा देते हैं। तो कुछ इस तरह से आपकी इस कार्गो की रेयर प्रोफाइल मिलेगी। एक्सल कार्गो आपको साइड में लिखा हुआ मिल जाएगा, सेंटर में आपको bajaj maxima का लोगो मिल जाता है और वाइड एंगल से जो कार्गो है आपका पीछे से कुछ इस तरह से दिखाई देगा आपको। ठीक है दोस्तों, उसके बाद अगर दोस्तों इसके लाइटिंग्स की बात करें जैसे बात है तो पीछे भी आपको जो टेल लैम्प वगैरह है सब कुछ आपको हेलोजन के अंदर ही देखने के लिए मिल। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आपको ग्रिल्स मिल मिल रही है, जिस वजह से आपके इंजन की जो पीछे से प्रोटेक्शन हो जाती है। वैसे इंजन का एक्सेस आपको ऊपर से ही देखने के लिए मिल जाता है। वहीं पे इस साइड के टेल लैम्प के नीचे आपकी नंबर प्लेट रेयर वाली प्लेस होने वाली है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपकी जो रबर देख रहे हैं ये बेसिकली क्या करते हैं, आप जब कार्गो का डोर ओपन करते हैं तब डोर ख़राब ना हो इस वजह से आपको रबर पैड देखने के लिए मिल जाते हैं। आप डोर को दोस्तों ओपन कर लेते हैं और तो कुछ इस तरह से आपको ओपन करना है इस डोर को। अगर आपको इस कार्गो बॉक्स के बारे में बताऊं दोस्तों तो यहाँ पे जो आपको कार्गो बॉक्स मिल रहा है उसके अगर Dimensions की बात करें तो यहाँ पे आपकी लेंथ है इस कार्गो के एक्सल कार्गो की वो है दोस्तों 1840 मिलीमीटर की, इतनी आपको लेंथ मिलेगी। विड्थ मिलने वाली है दोस्तों 1425 mm की। वहीं पे जो इसकी हाइट है, यानी आपकी हाइट देखेंगे इस कार्गो ट्रे की खाली, तो आपको 275 मिलीमीटर इतनी आपको हाइट देखने के लिए मिल जाएगी इस कार। दोस्तों इस कार्गो के पे लोड कैपेसिटी की बात करें तो अराउंड 430 केजी तक का आपको इसके अंदर सामान या लोड आप इसके अंदर कैरी कर सकते हैं, ऐसा कंपनी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, वहीं पे अब हम आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाते थे कि आपको इसके अंदर कूलेंट टैंक मिल जाता है जिसे आपको कहाँ से एक्सेस करना है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे मैंने जैसे बताया तो आपको ग्रिल मिल जाती है, तो इसे आपको बेसिकली ओपन करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कूलेंट टैंक देखने के लिए मिल जाते हैं। ठीक है, डीजल के डीजल इंजन जो भी होते हैं उन्हें कूल रखने के लिए बेसिकली कूलेंट टैंक की ज़रूरत पड़ती है, जो आपको इस तरह से देखने के लिए मिलने वाली इस कार्गो के अंदर। ठीक है, साइड प्रोफाइल देखने के लिए मिलने वाली है। इस तरह से आपका कार्गो साइड से आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, टायर्स वगैरह आपको सेम सेटअप के अंदर देखने के लिए मिल जाते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर सस्पेंशन की बात करें रेयर के, तो यहाँ पे आपको पीछे दोस्तों जो सस्पेंशन मिलेगा वो आपको मिलेगा independent trailing arm with helical spring. कुछ इस तरह से आपको पीछे वाला सस्पेंशन देखने के लिए मिल जाता है। तो कहीं ना कहीं सस्पेंशन वगैरह है जो आपको अच्छा अब अपग्रेडेड इस कार्गो के साथ आने लगा। उसके बाद दोस्तों इस कार्गो के फ्यूल टैंक की बात करें, यानी आपके डीजल टैंक की बात करें, तो वो आपको आपके कैबिन के और कार्गो के बीच में देखने के लिए मिल जाएगी। वैसे स्टिकर भी आपको यहाँ पे डीजल का मेंशन किया हुआ है। वैसे आठ लीटर की कैपेसिटी के साथ ही आपको टैंक मिलेगी, लॉकिंग सिस्टम के साथ मिलेगी। चाबी के आपकी इस कार्गो की चाबी के अलावा आप इसे ओपन नहीं कर सकते। तो दोस्तों इंजन कंपार्टमेंट की बात करें तो कुछ इस तरह से आपको इसका इंजन देखने के लिए मिलने वाला है। सबसे आपको रीडिंग लाइट मिलेगी, जिस वजह से अभी कभी ट्रबल शूटिंग हो अंधेरे में तो आप आराम से काम वगैरह कर पाए। उसके बाद जो आप ये ब्लू कलर के अंदर देख रही है, बेसिकली आपकी सेल्फ स्टार्ट मोटर मिलेगी, उसके बाद हॉरिजॉन्टल आपको एग्जॉस्ट मिलने वाला है। वहीं पे अगर आप देख पा रहे होंगे तो आपको यहाँ पे दिखा दूँ, आपको डीजल टैंक कुछ इस तरह से दिखाई दे रही होगी। ठीक है दोस्तों, अब स्पेसिफिकली इंजन की बात करें इस कार्गो के जो आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस निकाल के देता है, तो यहाँ पे आपको इस कार्गो के अंदर लगा हुआ है bajaj का चार सौ दशमलव सात सी सी का फोर स्ट्रोक डीजल इंजन, जिससे कि मैक्सिमम पावर आपको दोस्तों मिलेगी छः दशमलव चौहत्तर किलोवाट की तीन हज़ार चार सौ आर पी एम पर। उसके साथ इसका जो मैक्सिमम टॉर्क चला जाता है वो है दोस्तों तेईस दशमलव अठारह न्यूटन मीटर का दो हज़ार आर पी एम पर, जिस वजह से जो आपका अच्छा खासा पिकअप आपका ये कार्गो निकाल लेता है। वहीं पे इसकी ग्रेड एबिलिटी की बात करें तो 18 परसेंट की ग्रेड एबिलिटी आपको मिल जाएगी। दोस्तों आप कैबिन की तरफ बढ़ते तो आप इजीली डोर को ओपन कर सकते हो और जैसे ही आप डोर को ओपन करेंगे सबसे पहले आपको देखने के लिए मिल जाती है बैटरी, जिसके अगर आउटपुट की बात करें तो 12 वोल्ट का आपको इसके अंदर आउटपुट देखने के लिए मिल जाता है। सीट्स की वगैरह बात करें तो काफ़ी आपको अच्छी सीट्स मिल जाती है। जैसे आपको सीट के नीचे आपको यहाँ पे स्पेयर व्हील मिल जाएगा, उसका जैक, उसके बाद जो एक्सेसरीज टूल किट वगैरह होती है वो आपको सब कुछ देखने के लिए मिलने वाला है। वैसे आपकी जो सीट्स वगैरह वो भी आपको अच्छा खासा कुशन्स आपको इसके अंदर देखने के लिए मिल जाते हैं। आपके हेड के नीचे यानी सीट के ऊपर भी आपको यहाँ पे एक स्लाइडिंग विंडो मिल जाएगी, जिससे आपकी अच्छे खासी एयर डिलीवरी होती रहेगी, तो आपको कोई भी कैबिन के अंदर गर्माहट वगैरह का इशू फेस नहीं करने को पड़ेगा। इसके साथ रीडिंग लाइट भी आपको मिल रही है। उस डोर के ऊपर भी आपको दोनों तरफ विंडोज़ मिल जाती है, दो तो होगी आपकी एडजस्टेबल दोनों तरफ और एक परफेक्टली आपकी फिक्स रहती है कुछ इस तरह से। तो दोस्तों ये है आपके इस कार्गो का कंप्लीट डैशबोर्ड, कुछ इस तरह से आपको नया डैशबोर्ड दिखाई देता है। वैसे गियर्स की बात करें तो लेफ्ट हैंड साइड में आपको गियर्स मिलेंगे, पाँच गियर मिलते हैं, यानी एडिशनल फाइव प्लस वन, ऐसे आपको टोटल सिक्स गियर देखने के लिए मिल जाते हैं। पाँच आपके फॉरवर्ड वगैरह, एक रिवर्स, ऐसा आपको गियर सेटअप देखने के लिए मिल जाता है। वहीं पे हैंडल बार स्टीयरिंग मिल जाएगी। बटन्स की बात करें तो यहाँ पे आपके बेसिक से बटन्स होते हैं, जैसे आर ई के या bajaj के सभी कार्गोस के अंदर आते हैं, वैसे आपको बटन्स देखने के लिए मिल रहे हैं। लेकिन राइट हैंड साइड में आपको जो हॉर्न का बटन येलो कलर के अंदर मिल रहा है, वहीं पे आपका इग्निशन का रेड कलर के अंदर कुछ इस तरह से छोटे छोटे आपको चेंजेस मिल रहे हैं। वहीं पे जो आप लीवर देख रही है आपका रिवर्स का लीवर, ठीक है। वहीं पे दोस्तों यहाँ का आपके हैंडल बार के ऊपर का सरफेस भी अभी आपको फ्लैट दिखाई दे रहा होगा। वहीं पे जो आपकी की सॉकेट की जो लोकेशन है उसे भी चेंज कर दिया गया है। पहले लेफ्ट में आया करता था, जहाँ पे अभी आपका मोबाइल का 12 वोल्ट का डीसी चार्जर इंस्टॉल कर दिया गया है। ठीक है दोस्तों, ये भी आपको चेंज मिल रहा है। उसी के साथ डैशबोर्ड भी अगर देखेंगे तो ड्यूअल टोन कलर के अंदर आपको डैशबोर्ड दिखाई दे रहा होगा। वहीं पे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी आपको यहाँ पे चेंज मिल जाते हैं। पहले आपको ड्यूअल मिलते थे, वहीं पे अभी कंपनी ने सिंगल कर दिए गए, जो दिखने में आपको काफ़ी अच्छे दिखाई देते हैं। वहीं पे आप कंप्लीट डैशबोर्ड देखेंगे तो काफ़ी इंप्रूव कर दिया है कंपनी ने B S six phase two आने के बाद। यहीं पे लेफ्ट साइड में आपको ओपन ग्लो बॉक्स मिलेगा, राइट में आपको मिलेगा लॉकेबल लॉक लॉकेबल ग्लो बॉक्स, जिससे आपकी डॉक्यूमेंट वगैरह आप आराम से इस कार के अंदर रख सकते हैं। तो इग्निशन देने के बाद आप देख रहे हो किस तरह से आपको इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिखाई दे रहा होगा। काफ़ी इन्हेंस कर दिया है कंपनी ने। इसके अंदर ही आपके सारे ऑडोमीटर, स्पीडोमीटर हो गए, उसके साथ फ्यूल वगैरह की गियर पोजिशनिंग सब कुछ आपको इस सिंगल क्लस्टर के अंदर दिखाई देगी। आपकी गाड़ी कितनी चली है, कितनी स्पीड आपको दिखा रहे है, फ्यूल कितना बचा है, इंडिकेटर वगैरह के सब कुछ स्विच आपको इसी के अंदर दिखाई देने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, वहीं पे bajaj का लोगो भी आपको इस क्लस्टर के अंदर दिखाई देगा। उसके बाद दोस्तों जो आपको लीवर्स दिख रहे हैं, ये है आपका पहले तो डी करके लिखा हुआ है, ये है आपका डीजल इंजन होने की वजह से डीकम्प्रेशन लीवर आपको मिल रहा है। वहीं पे एस आपका स्टॉप, यानी आपका जो इंजन है वो बंद करने के लिए, और डी आपका इंजन स्टार्ट करने के लिए, कुछ इस तरह से आपको लीवर्स मिल रहे हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आपने अभी तक नोटिस किया होगा कि नहीं, मुझे नहीं पता, लेकिन आपको बताना चाहूँगा जो आपकी कीज़ की डिज़ाइन होती है वो भी आपको अब चेंज मिलेगी फेज़ टू आने के बाद। पहले सर्कुलर आया करती थी, लेकिन अब आपको कुछ इस डिज़ाइन के अंदर देखने के लिए मिलने वाली है। B S six phase two आने के बाद bajaj की सारी कीज़ आपको यहाँ इस तरह से मिल जाएगी। नीचे भी आपको बटन्स मिल जाएंगे, वाइपर का हो गया, उसके साथ सेंटर में आपको जो डॉट करके बटन है आपको डमी का बटन मिल जाता है, इसका कोई भी यूज़ नहीं रहता, एडिशनल बटन मिल जाता है। उसके बाद हज़ार लाइट का बटन आपको साइड में मिल जाता है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों अगर यहाँ पे अगर देखते तो आपके लेफ्ट हैंड साइड में आपको हैंड ब्रेक मिल जाएगा। वहीं पे नीचे आपको फुट ब्रेक पेडल मिल जाता है जो सभी ऑटोज़ के या कार्गोज़ के अंदर आता है। ठीक है दोस्तों, कुछ यही कार्गो की आपकी डिटेल्स थी। तो दोस्तों अगर आप इंटरेस्टेड है इसे परचेस करना और आप इस वीडियो को देख रहे हैं रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट से, तो आप सीधा विजिट कर सकते हैं सुरेश ऑटो डील वडखल को। इनकी सारी डिटेल आपके स्क्रीन के ऊपर आ रहेगी, कॉन्टैक्ट डिटेल स्क्रीन के ऊपर आ रहेगी। उसी के साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी कंप्लीट एड्रेस दे दूंगा जो लोकेटेड है पेन सिटी के अंदर। जाइए और विजिट कर सकते हो और एक बेस्ट डील ग्रैब कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आखिर में हम बढ़ते हैं हमारे लास्ट सेगमेंट की तरफ, जहाँ पे हम आपको बताएंगे वारंटी, प्राइसिंग और अभी माइलेज भी नहीं बताए तो वो भी हम आपको बताने वाले हैं। की बात करें तो डीजल के अंदर आपको अराउंड 33 से 34 का माइलेज देगी ये कार्गो। वैसे अच्छा खासा माइलेज आप कह सकते हैं, डीजल के अंदर भी आपको इतना माइलेज मिल रहा है। वहीं पे पेलोड कैपेसिटी को देखा जाए तो अच्छा खासा माइलेज आपको ये ऑटो दे रही है। ठीक है दोस्तों, अगर वारंटी की बात करें इस कार्गो के, तो देखिए दोस्तों अगर आप इसे सीएनजी में परचेस कर दे तो ही आपको एक साल की वारंटी मिलती है, लेकिन आप अगर आप इसे डीजल के अंदर परचेस करना चाहते तो आपको यहाँ पे तीन साल की वारंटी मिल जाएगी दोस्तों। ठीक है, तीन साल की वारंटी आपको डीजल के अंदर मिलेगी।
वही प्राइसिंग की बात करें दोस्तों इस कार्गो के, तो अभी जो दोस्तों मैं शूट कर रहा हूँ वीडियो ये है अगस्त के अंदर की, और अभी इसकी जो प्राइस चल रही है दोस्तों वो है दो लाख पचासी हज़ार रुपये। एक शोरूम प्राइस मैंने बताई है कहाँ की एक शोरूम है, रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र के अंदर की ये प्राइस है। वहीं पे दोस्तों इसकी On Road Price की बात करें जो फिलहाल चल रही है रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर, वो है दोस्तों तीन लाख पच्चीस हज़ार रुपये दोस्तों, ठीक है। इतनी आपको On Road Price देखने के लिए मिलने वाली है इस कार्गो की, ठीक है दोस्तों। तो आज की वीडियो बस इतना ही। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, उसके साथ जाते थे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। और अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम उसका रिप्लाई आपको जल्द से जल्द देंगे इस कमेंट बॉक्स के अंदर। और thanks for watching our this video. मिलते हैं आपको और एक नए वीडियो के।